हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज आपको हम लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही प्यारा सा ब्लैंकेट बताने वाले हैं, जिसके लिए मैंने दो कलर ले लिए हैं। आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं। यहाँ पे टेन नंबर सिलाई ले ली है और ये मैंने उस वाली की वूल ली है, सॉफ्ट वाली। इसी से मैं आपको kanhaji का बहुत ही प्यारा सा ब्लैंकेट बनाना बताऊंगी, जो बनाने में बिल्कुल ईजी है। तो चलिए सबसे पहले हम अपना फंदा डालेंगे। आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें। चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन पाएँ। तो देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले अपना फंदा डालेंगे। तो यहाँ पे हम तीन से चार नंबर गोपाल जी के लिए एक ब्लैंकेट आपको बता रहे हैं। ये देखिए, जो बनाने में बिल्कुल इजी है। ये देखिए, इस तरह से हम यहाँ पे फंदा डालेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। तो चलिए इसी तरह से मैं यहाँ पे अपना साठ फंदा ले लेती हूँ, उसके बाद आपको फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे साठ फंदे नहीं डाले, मैंने यहाँ पे टोटल अपने पचपन फंदे डाले हैं। और ये ब्लैंकेट जो हम बना रहे हैं, ये पाँच, चार और पाँच और तीन को आप डाल सकते हैं। तो देखिए पचपन फंदे मैंने यहाँ पे डाले हुए हैं और फर्स्ट रो को हम ऐसे बना लेंगे उल्टा उल्टा। ये देखिए, बहुत ही सिंपल सा और इजी सा आपको ये ब्लैंकेट बता रहे हैं। ये देखिए इस तरह से दबा लेंगे। तो आइए ये फर्स्ट रो को हम बनाते हुए कंप्लीट करते हैं, उसके आगे आपको इसमें बताएंगे फिर क्या करना है। तो आइए ये रो हम बना लेते हैं। उल्टा उल्टा हमने बनाते हुए जाना है और इस धागे को हम यहाँ पे कट कर देंगे, इस धागे को। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अपनी उल्टी सिलाई को बना लिया है। अब यहाँ से हम इसमें अपना दूसरा कलर ऐड करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे अपना दूसरा कलर लाइट ही लिया हुआ है। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए, और इस धागे को हम यहाँ पे इस तरह से फंसा लेंगे। तो ये वाली भी हम सिलाई बना के अपनी कंप्लीट करते हैं और सीधी सिलाई पे आपको यहाँ पे डिजाइन बताएंगे किस तरह से बनाना है। बहुत ही सिंपल सा है, इजी सा डिजाइन है।
तो चलिए मैं करती हूँ ये सिलाई भी पूरी अपनी ऐसे ही। ये देखिए, तो देखिए मैंने इधर से भी अपना कलर लगाते हुए इसको उल्टा उल्टा इस तरह से बना लिया है। और सीधी सिलाई पे मैं आपको यहाँ पे डिज़ाइन बताऊंगी किस तरह से बनाना है। बिल्कुल सिंपल सा डिज़ाइन है हमारा और बहुत ही सुंदर सा आपका ब्लैंकेट बनके कंप्लीट होगा ये हुड के साथ। ये देखिए, ये देखिए, तो यहाँ पे मैं बना ली हूँ अपनी उल्टी सिलाई। आगे है हम सीधी सिलाई पे। कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। अब ये देखिए, पहले फंदे को बनाएंगे और यहाँ पे मैंने दूसरा फंदा भी बना लिया। दो फंदे उल्टे बना लिए। इस फंदे को हम स्लिप करेंगे, फिर आगे का फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा स्लिप करना है, आगे का फंदा बनाना है, एक फंदा स्लिप करना है, आगे का बुन लेना है, एक फंदा स्लिप, आगे का बुना, एक फंदा स्लिप, आगे का बुन लिया, एक फंदा बिगर बुना, आगे का फंदा बुना, एक फंदा बिगर बुना। इस तरह से यहाँ पे मैंने शुरू में दो फंदे बना लिए हैं। उसके बाद एक फंदा स्लिप कर रहे हैं, एक फंदा बुनने हैं। इसी तरीके से हम यहाँ पे अपना सीधी सिलाई को बनाएंगे। ये देखिए, स्लिप किया, एक फंदा उल्टा बनाया, एक फंदा स्लिप किया, एक फंदा उल्टा बनाया, एक फंदा स्लिप किया, एक फंदा बना लिया। तो आइए मैं अपनी रो ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर उल्टी सिलाई पे आपको बताते हैं क्या करना है। बस आपने एक फंदा स्लिप करना है और एक फंदा बुन लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम लास्ट तक आगे हैं। ये देखिए, एक फंदा उतार लिया और एक फंदा बुन लिया। अब एक फंदा मैंने स्लिप कर लिया, दो फंदा हम इधर भी ऐसे ही जैसे हमारा इधर आया था वैसे ही बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए यहाँ पे उल्टी साइड से हम क्या करेंगे, जो हमारे दो फंदे उल्टे हैं वो तो हम उल्टा बना लेते हैं इनको। ये देखिए ऐसे, इस तरीके से। और जो हमने स्लिप किया था, यही ध्यान रखना है आपने, जो मैंने स्लिप किया है इधर हम धागा करते हुए इसको हम सीधा बनाएंगे उल्टी साइड से। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम उल्टे वाले को उल्टा बना लेंगे ये ऐसे, और जो हमने स्लिप किया है उसको हम सीधा बनाएंगे उल्टी साइड से। बहुत ही सिंपल सा डिजाइन है आपका। ये देखिए, इसको हम ऐसे उल्टा बनाएंगे, पीछे धागा किया, इसको हम सीधा बनाएंगे, एक उल्टा बनाएंगे और पीछे धागा करेंगे, एक को सीधा बनाएंगे। जो मैंने स्लिप किया है फंदा, वो वाला फंदा, ये देखिए ऐसे। अब उल्टा बना लिया, पीछे धागा किया, ये वाला फंदा उतरा हुआ सीधा करेंगे। तो आइए ये सिलाई भी मैं पूरा करके अपना कंप्लीट करती हूँ, फिर आपको सीधी सिलाई पे आपको फिर दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से जैसे हमारा बॉर्डर बनता है वैसे ही ये देखिए ये उल्टा दिख रहा है आपको फंदा, तो इसको हम इधर भी उल्टा ही बनाएंगे इस तरह से। जो मैंने स्लिप किया था उस फंदे को हम इस तरह से सीधा बनाएंगे। तो चलिए ये वाली सिलाई भी ऐसे ही कंप्लीट करते हैं, आगे आपको फिर दिखाते हैं। ये देखिए बहुत ही सिंपल सा डिजाइन है। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लास्ट तक आगे हैं। ये देखिए जो मैंने स्लिप किया है उसको सीधा बना रही हूँ और ये एक फंदा उल्टा बना रही हूँ जो उधर से उल्टा बनाया है। बॉर्डर के जैसे हमने इस तरह से बना लेना है उसको। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये उल्टा बना है और ये स्लिप किया है, ये फंदा स्लिप किया है और ये उल्टा। तो इसको इधर से भी उल्टा बना रहे हैं, पीछे धागा कर ले रहे हैं और जो स्लिप किया है उसको सीधा। बहुत ही सिंपल सा डिजाइन है गाइज, बनने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। अब ये दो फंदे इधर भी हम इस तरह से उल्टा उल्टा बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो ये आपका ये ब्लैंकेट बहुत ही सुंदर सा, ये देखिए इस तरह से छोटा छोटा हमारा डिजाइन यहाँ पे आ जाएगा। अब हमने क्या करना है, पूरी सिलाई को यहाँ पे दो फंदा उल्टा बनाने के बाद ये देखिए पूरी सिलाई को हम ये देखिए इस तरह से सीधा सीधा बनाएंगे। कुछ नहीं करना है, पूरी सिलाई को आप सीधा बनाएंगे इस तरीके से। ये देखिए आपका कुछ इस तरीके से आएगा। तो चलिए मैं पूरी सिलाई को सीधा सीधा यहाँ पे बना लेती हूँ। उल्टी साइड से आपको यहाँ पे फिर दिखाते हैं कि क्या करना है हमने। तो आइए कर लेती हूँ इसको।
तो ये देखिए, पूरी सिलाई को सीधा सीधा बुनते हुए हम लास्ट तक आ गए हैं। अब ये दो फंदा उल्टा बना लेते हैं। ये देखिए इस तरह से। और गलती से मैंने यहाँ पे धागा अपना कट, इधर का धागा कट करना था तो मैंने यहाँ पे धागे को कट कर दिया है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे चार सिलाइयाँ हो चुकी हैं। अब फिर से हम अपना इसमें वाइट कलर को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसीलिए गलती से मुझसे कट हो गया था, तो यहाँ पे मैं अब वाइट कलर को फिर से अपना लगा देती हूँ। ये देखिए इस तरीके से। तो उल्टी सिलाई पूरी वाइट कलर की बना के अपना कंप्लीट करते हैं। उसके आगे मैं आपको यहाँ पे फिर से दिखाऊंगी कि क्या करना है हमने। तो चलिए उल्टी सिलाई को कर लेते हैं पूरा, उसके बाद आपको यहाँ पे सीधी सिलाई पे दिखा देती हूँ फिर से। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने उल्टी सिलाई भी बना ली है। ये देखिए, अब यहाँ पे हम वही सेम तरीका अपना करेंगे, पर थोड़ा सा हल्का सा हमें क्या करना है, यहाँ पे ये देखिए दो फंदा उल्टा बनाएंगे। ये देखिए दो फंदा उल्टा करने के बाद मैंने यहाँ पे पिछली सिलाई पे अपना शुरू में ही फंदे को उतार दिया था, स्लिप किया था, पर इस बार हम थोड़ा सा चेंज करेंगे। यहाँ पे जो स्लिप पिछली बार सिलाई पे स्लिप किया था वो फंदा हम उल्टा बनाएंगे और आगे वाला फंदा जो हमने बुना था वो स्लिप करेंगे। इतना ही करना है, बाकी आपका अच्छे से ये देखिए करना वैसे ही है, बस यहाँ पे शुरू में जो हमने अपना स्लिप किया था वो मैंने उल्टा बना लिया है और जो मैंने उल्टा बनाया था वो मैंने स्लिप किया है, बस इतना ही करना है। बाकी हम इसको ऐसे ही बनाते हुए लंबा करेंगे। तो आइए मैं इसको ऐसे ही बनाते हुए लंबा कर लेती हूँ। एक उल्टा बनाया, एक स्लिप किया, एक उल्टा बनाया और एक धागा, एक फंदा सॉरी स्लिप किया, फिर आगे का फंदा स्लिप किया, एक बना लिया। ये देखिए इस तरीके से। तो आइए मैं ये वाली स, ये इसको ऐसे ही बनाते हुए थोड़ा सा लंबा कर लेती हूँ। बनने के बाद थोड़ा सा ही यहाँ पे इस तरह से डिजाइन आएगा हमारा और बहुत ही सुंदर लगेगा। तो चलिए इसको लंबा कर लेती हूँ ऐसे ही बनाते हुए। बाकी आपने कुछ नहीं करना है, एक फंदा बुनना है और एक फंदा स्लिप करना है। और जो उल्टी सिलाई पे आएंगे तो जो उल्टा बनाया है वो उल्टा ही बनाएंगे, जो स्लिप किया है वो सीधा बनाएंगे, बस इतना ही करना है। बाकी आपका डिजाइन सेट हो जाएगा। तो चलिए कर लेते हैं इतना काम, इसको बनाते हुए लंबा। उसके आगे मैं आपको यहाँ पे कैप बताऊंगी कि क्या करना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इतना लंबा इसको बनाते हुए कर लिया है। ये देखिए, बहुत ही प्यारा सा हमारा कान्हा जी का हम आपको ब्लैंकेट बता रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको सिलाइयाँ बता दूँ, देखिए बहुत ही छोटा छोटा सा हमारा इस तरह से ये डिजाइन आ रहा है इसमें। इसको बनाना बिल्कुल इजी है। तो देखिए यहाँ पे दो चार चार सिलाइयाँ हैं, यानी कि हमारी यहाँ पे दो धारियाँ दिख रही हैं, तो दोनों तरफ की चार सिलाइयाँ यहाँ पे मैंने बनाई हुई हैं। ये देखिए दो चार छः आठ दस बारह तेरह चौदह, चौदह सिलाइयाँ मैंने अपनी बना ली हैं यहाँ पे। ये देखिए दो दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह और तेरह चौदह। अब ये देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको सारे फंदे मैं यहाँ पे अपना बंद करूँगी। चौदहवीं सिलाई पे फंदों को बंद कर देंगे। जैसे मैंने यहाँ पे शुरुआत में एक सिलाई बना के वैसे ही सारे फंदे बंद करेंगे। कैप जो आपको बताएंगे यहाँ पे अलग से बताएंगे। ये देखिए इस तरह से दो का एक करते हुए, तो बहुत ही सिंपल सा इजी सा है। और कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। ये देखिए, तो चलिए मैं इसको सारे फंदे बंद कर लेती हूँ। इस तरह से हमने बंद करने हैं सारे फंदे, दो का एक करते हुए। ये देखिए, तो सारे फंदे मैंने घटा दिए हैं। और ये देखिए लास्ट वाला फंदे में इस तरह से नॉट लगाएंगे। और हुड जो आप बनाना चाहते हैं, चाहे तो आप इसे वाइट से बना लें और चाहे आप अपना दूसरे बैंगनी कलर से बना लें। ये देखिए इस तरह से इसका बहुत ही प्यारा सा लुक आया है। तो देखिए अब इसकी हम आपको कैप बताएंगे। ये देखिए इस तरह से अलग से हम इसकी कैप बनाएंगे। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा यहाँ पे प्यारा सा ब्लैंकेट हमारा बन जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम अलग से अपनी कैप बनाते हैं। तो देखिए अलग से हम फंदे डालेंगे कैप के लिए यहाँ पे। और ये जो मैंने बनाया है चार चार नंबर और तीन नंबर और पाँच नंबर को भी आप इसे पहना सकते हैं। तो यहाँ पे हम इस तरह से अपना अठारह फंदा डालेंगे। ये देखिए ऐसे। तो चलिए अठारह फंदा डालते हैं हम। दो चार पाँच, पाँच फंदे डल चुके हैं, अठारह फंदा डाल लेते हैं। तो देखिए अठारह फंदा डाल लिया है और इन्हें भी हम इस तरह से उल्टा उल्टा बनाएंगे। बाकी आपने कुछ नहीं करना है, चाहे आप वाइट कलर की भी कैप यहाँ पे ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने अठारह फंदा डाल के अपना उल्टा उल्टा बना लेना है इस तरह से।
तो आइए मैं करती हूँ इसको ऐसे ही थोड़ा सा लंबा। एक ही कलर से हम यहाँ पे उल्टी उल्टी सिलाइयाँ डाल के अपनी हुड बना लेंगे। तो चलिए कर लेते हैं इस दोनों साइड से उल्टा उल्टा ही बनाएंगे, बाकी कुछ नहीं करना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे इसकी सिलाई करके बताएंगे किस तरह से हमने हुड लगानी है यहाँ पे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इतना लंबा इसको बना लिया है। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात यानी कि मैंने चौदह सिलाइयाँ यहाँ पे भी बना ली हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना फंदा आधा आधा करेंगे। ये देखिए इस तरह से एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। ये देखिए दो चार छः आठ और ये। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आधे आधे फंदे कर लिए हैं। एक तरफ हमारे नौ फंदे हैं और एक तरफ हमारे आठ फंदे हैं। इन सिलाइयों को दोनों को मैंने फोल्ड किया है। आप चाहे तो सारे फंदे घटा सकते हैं यहाँ पे। अब इसके बाद ये देखिए जो नौवां फंदा है हमारा, ये हम सिलाई में ले लेते हैं इस तरह से। अब ये देखिए दोनों में से एक एक फंदा लेते हुए इनको फंदों को बंद करेंगे। अगर आपसे ऐसे नहीं होता है तो आप सारे फंदे करके घटाने के बाद सुई से भी सिलाई कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे सुई से भी आप सिल सकते हैं। ये देखिए मैं अपना सिलाइयों से ही घटा दे रही हूँ और इसको लास्ट वाले को ऐसे गिरा देंगे। अब दोनों से एक एक फंदा लिया और इनको बंद किया और पीछे वाला फंदा सिलाई के ऊपर से उतार दिया इस तरह से। और जैसा आपको ठीक लगे आप उस तरह से कर लें। मैंने आपको दोनों ही बात बता दी है। ये ये देखिए ऐसे। तो चलिए हम पूरा फंदा घटा लेते हैं दोनों में से एक एक। हमारे यहाँ पे तीन फंदे इस सिलाई में और तीन फंदे इस सिलाई में, इनको भी ऐसे ही हम घटाएंगे। ये देखिए ऐसे। तो चलिए कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इसको बंद कर दिया है। इसको हम सीधा कर लेंगे इस तरह से। और यहाँ पे ये देखिए सबसे पहले इसका हम अठारह फंदे डाल के एक सिलाई बुनते हुए कान बना लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं फिर। अठारह फंदे हमने डालने हैं, एक सिलाई बनानी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने कैप को तैयार कर लिया है। यहाँ पे मैंने अठारह फंदे डाल के और एक सिलाई मैंने बनाया है और दोनों कान अपने बना के कंप्लीट कर लिए हैं। कई बार मैंने आपको ये बताया हुआ है। अब ये देखिए कैप को हम कैसे यहाँ पे सिलाई करेंगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए ऐसे हमने आधा आधा कर लेना है और हल्का सा इस तरह से मोड़ना है। ये देखिए ऐसे, और यहाँ पे दोनों साइड बराबर हमारा होना चाहिए। ये देखिए ऐसे इस तरीके से। ये देखिए, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, मैंने धागा ले लिया है। अब यहाँ से हम इसकी सिलाई करेंगे। ये देखिए ऐसे हल्का सा हमने सिलना है इसको। ये देखिए नोट लगा ली है। अब ये देखिए हल्का सा इसको हम यहाँ पे सिलाई करेंगे। तो चलिए सिल लेती हूँ इसको। ये देखिए ऐसे इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सिल लिया है और यहाँ पे हम लाके इसकी नॉट लगा देंगे और इस धागे को हम यहाँ से कट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही सुंदर सा ब्लैंकेट बनके कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए, अभी हम यहाँ पे अपनी आईज और अपना नोज लगा लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाते हैं इसको। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने चिपका लिया है और बहुत ही प्यारा सा यहाँ पे डिजाइनर हमारा ब्लैंकेट बनके कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए इस तरह से हम kanhaji को डालेंगे। डालने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा और डालने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आप दो चिचिट बटन लगा लें, इस तरह से पहनाने के बाद इस तरह से इसको कर दें। ये देखिए बहुत सुंदर लग रहा है। बनाने में तो बिल्कुल इजी है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करें। ये देखिए मैंने यहाँ पे जो ये ग्लू की हेल्प से चिपका लिए हैं सितारे। ये देखिए बहुत ही सुंदर सा प्यारा सा डिजाइनर ब्लैंकेट बन के कंप्लीट है। कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। ये देखिए बहुत सुंदर लग रहा है। यहाँ पे अगर आप चिटचिट बटन नहीं लगाना चाहते तो वो भी आप नहीं लगाएं। आप लड्डू गोपाल जी को इस तरह से भी अच्छे से पहना के इस तरह से दबा दें, आपका सेट हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे यहाँ पे इस तरीके से बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा ब्लैंकेट बन के कंप्लीट है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ ज़रूर लाइक और SHARE करें और comment करके भी ज़रूर बताएं ये प्यारा सा मेरा ब्लैंकेट गोपाल जी का आपको कैसा लगा। तो आइए मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।